नमस्कार, आपका स्वागत है प्रोटियन सीआरए के APY की पाठशाला पॉडकास्ट में। यह एक ऑडियो सीरीज है जिसमें हमने अटल पेंशन योजना यानी APY से जुड़े विभिन्न विषयों पर चर्चा की है। आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे APY Scheme क्या है, इसकी क्या विशेषताएं हैं, APY का खाता खोलने की योग्यता क्या है और खाता कैसे खोला जा सकता है। APY भारत सरकार की एक सामाजिक सुरक्षा योजना है जिसे पेंशन नियामक PFRDA द्वारा विनियमित किया जाता है। APY को मुख्य रूप से असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए बनाया गया है ताकि उन्हें बुढ़ापे में निश्चित पेंशन मिल सके। APY के तहत 60 वर्ष की आयु के पश्चात कम से कम हजार रुपए और अधिकतम पाँच हजार रुपए नियमित मासिक पेंशन मिलती है। APY का खाता खोलने से सरकार अभिदाता को तीन सुनिश्चित लाभों की गारंटी देती है, जैसे 60 वर्ष की आयु के पश्चात आजीवन पेंशन गारंटी का लाभ, जो कि कम से कम हजार रुपए और अधिकतम पाँच हजार रुपए है। अभिदाता की मृत्यु के बाद अभिदाता के पति या पत्नी को भी आजीवन पेंशन का लाभ मिलता है और अभिदाता तथा उनके पति या पत्नी दोनों की मृत्यु उपरांत नामांकित व्यक्ति को पेंशन के लिए जमा राशि वापस कर दी जाएगी। इतना ही नहीं, APY में अन्य सुविधा और फायदे भी हैं, जैसे यदि आपको ज्यादा पेंशन की जरूरत है तो पेंशन राशि को बढ़ाया जाने का प्रावधान भी APY में है। आप अपग्रेड या डाउनग्रेड फैसिलिटी का उपयोग करके वर्ष में कभी भी एक बार पेंशन राशि को बदल सकते हैं। APY अंशदान पर आप आयकर में छूट का लाभ ले सकते हैं। अगर अभिदाता की 60 वर्ष की आयु से पूर्व असामयिक मृत्यु हो जाती है तो पति या पत्नी को APY खाता जारी रखने का प्रावधान है या वे पूरी राशि निकाल सकते हैं। यदि पति या पत्नी मौजूद नहीं है तो नॉमिनी को पूरी राशि दी जाएगी। अब हम APY का खाता खोलने की योग्यता के बारे में बात करेंगे। 18 से 40 वर्ष की आयु का कोई भी भारतीय नागरिक जिसके पास बैंक या पोस्ट ऑफिस का बचत खाता है, APY खाता खोल सकता है और उसके लिए अलग से केवाईसी की आवश्यकता नहीं है। हाँ, मगर एक बात ध्यान में रखें, कोई भी नागरिक जो आयकर दाता है या फिर आयकर दाता रहा है, ऐसा व्यक्ति 1 अक्टूबर 2022 से APY योजना के लिए पात्र नहीं है। APY का खाता किसी।